दोस्तों नमस्ते, मैं तुषार, अपना ऑफिशियल आर्टिस्ट चैनल GuitarGaani में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों क्या फ़र्क रहता है एक acoustic guitar में और classical guitar में? कौन सा guitar यूज़ किया तो लीड में मज़ा आएगा, कौन सा guitar यूज़ किया तो उसके साथ गाना गाने में मज़ा आएगा, कौन सा guitar यूज़ किया तो उसमें स्ट्रमिंग करने में मज़ा आएगा। तो दोस्तों आ, हम लोग आज फ़र्क देखते ही है। मैं आपको दिखाता हूँ classical guitar पे क्या इफ़ेक्ट आता है और acoustic guitar पे क्या इफ़ेक्ट आता है। हम वन बाय वन देखेंगे और कंपैरिजन के वक्त पे साथ साथ देखेंगे। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हम लोग acoustic guitar से। बेसिक क्या है, acoustic guitar में स्टील स्ट्रिंग्स रहते हैं और classical guitar में जो है अलग नायलॉन स्ट्रिंग रहते हैं। तो एक स्टील स्ट्रिंग्स का जो एकॉस्टिक साउंड आता है ऐसा थोड़ा सा classical guitar में नहीं आता। classical guitar जो लीड के लिए बहुत ही अच्छा है और acoustic guitar लीड के लिए तो अच्छा है ही है, साथ साथ ही साथ में स्ट्रमिंग के लिए भी बहुत प्यारा है। तो दोस्तों बाकी डिफरेंसेस तो आप यूट्यूब पे या गूगल सर्च करके देख सकते हैं, लेकिन टोन का जो डिफरेंस है, क्या फ़र्क है, वो टोन का जो डिफरेंस है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। हम लोग क्या करते हैं, पहले एकॉस्टिक जो guitar है, acoustic guitar के ऊपर आरपीजीओ मतलब फिंगर प्लकिंग क्या काम करता है, क्या टोन आता है, कैसा लगता है, ये चेक करते। उसके बाद में हम लोग classical guitar पे करते। आप खुद तय कर लेना क्या फ़र्क है, कौन सा टोन अच्छा लगता है, किसके ऊपर गाना गाया तो अपना आ, अच्छा रहेगा, इफेक्टिव रहेगा, ये आप खुद खुद तय करना दोस्तों। मैं फ़र्क आपको सामने सामने दिखाता हूँ। शुरुआत करते हैं एकॉस्टिक से। लेकिन आप दोस्तों नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो अपना चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, बेल बटन का आइकॉन भी दबा के रखना सिलेक्ट ऑल के साथ में, क्योंकि मैं बहुत से गाने और ऐसे कुछ इन्फॉर्मेशन आपके लिए अपलोड करता रहता हूँ। ये एक F S hundred C guitar है मेरे पास, acoustic guitar है। तो हम लोग इसके ऊपर फिंगर प्लकिंग देखो पहले, देखो अभी आप फर्क तय कर लेना दोस्तों। ये जीवन है का इंट्रो दोनों पे, दोनों guitar पे हम मैं प्ले करता हूँ, आप उसमें का फर्क भी आप आपकी तरफ से देख लेना, अच्छा सा स्टडी करना, आपको खुद को समझ में आएगा। ओके, ये देखो, यही सेम जो इंट्रो म्यूजिक है हम लोग बजाएंगे classical guitar पे। फर्क समझ गए दोस्तों, दोनों का भी फर्क आप ध्यान से देख लेना। अब हम लोग चेक करते, अगर उसके ऊपर हम लोग गाना गाते तो क्या फर्क आता है। पहले एक ही गाना दोस्तों, भौरे की गुंजन जो है acoustic guitar पे पहले गाते और फर्क देखते दोनों में क्या आता है। भौरे की गुंजन है मेरा दिल, कब से संभाले रखा है दिल, तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए। सेम डी मेजर भी गाना है, तो देखो दोस्तों, भौरे की गुंजन है मेरा दिल, कब से संभाले रखा है दिल, तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए। आप ही तय करना दोस्तों, दोनों का फर्क जो है, टोन का क्या फर्क है आप ही तय करना। लीड नहीं हुआ, लीड क्या आता है, हैमर इफेक्ट, बेंडिंग इफेक्ट कैसा आता है। देखो दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते acoustic guitar से। Classical guitar पे देखते हैं दोस्तों हम लोग।
फ़र्क है दोस्तों, आप समझ जाएंगे। जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं, जो आपके दिल को अच्छी तरीके से एहसास दिलाए कि हाँ ये टोन बरोबर अपने दिल से वोकल से मैच करता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और छोटी छोटी बारीकियाँ तो आप एक्चुअली ये वीडियो में मुझे आशा करता हूँ मैं आपने देख ली है। बाकी तो नॉलेज आप ऑन पेपर जो साइंटिफिक नॉलेज रहता है वो तो गूगल करके सर्च करके आप ले ही लेंगे, लेकिन ये जो है ये नॉर्मली समझ में नहीं आता है बिगिनर्स के लिए, अरे कौन सा guitar लूँ, ये लूँ कि वो लूँ, समझ में नहीं आता है। तो ये जो फ़र्क है मैंने दोनों का आपको दिखाने की कोशिश की। तो इसमें से कौन जीतता है, क्लासिकल जीतता है क्या अकॉस्टिक जीतता है, यह आपका दिल अच्छी तरीके से जानता है दोस्तों। तो चलो मिलते हैं अगले ऐसे ही कुछ lesson में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब ज़रूर करना।